नमस्कार दोस्तों and welcome back on my channel. My name is Ankur और आप देख रहे हैं motoyatra. आज मैं आपसे बात करने वाला हूं Yamaha MT15 के अंदर जो न्यू अपडेट्स आए हैं उनके बारे में। इससे पहले मैं इस बाइक का एक डिटेल्ड रिव्यू कर चुका हूं। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप एक बार वो वीडियो भी चेक कर सकते हैं। उसका लिंक जो है आई बटन में आपको दिख जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी उसका आपको लिंक मिल जाएगा। MT15 जो बाइक है पर्सनली मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है because इसका जो लुक है 150 सीसी में इससे ज़्यादा गुड लुकिंग मुझे और कोई बाइक नहीं लगती है। और साथ ही में जो फीचर्स ऐड किए गए हैं लाइक वेरिएबल वॉल एक्चुएशन इस बाइक के अंदर दिया गया है, सिंगल चैनल ABS आता है एंड ट्विन लाइट इस बाइक के अंदर दी गई है जो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती हैं। और 155 सीसी का इंजन होने के बाद में भी जिस कैटेगरी में ये बाइक आती है उसके अंदर सबसे ज़्यादा पावरफुल जो है ये बाइक आपको मिलेगी। इससे ज़्यादा पावरफुल 150 सीसी की कोई दूसरी बाइक आपको नहीं मिलेगी। और 18.2 हॉर्स पावर होने के बाद में भी इसका जो माइलेज फिगर्स हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। इस बाइक का मैं एक प्रॉपर माइलेज टेस्ट का वीडियो बना चुका हूँ। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप वो वीडियो चेक कर सकते हैं। आई बटन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी मैं उसका लिंक ड्रॉप कर दूंगा। एंड MT का मतलब होता है मास्टर ऑफ टॉर्क एंड ये जो बाइक है इस टैगलाइन को अच्छे से जस्टिफाई करती है। तो बात करते हैं कि अब इस बाइक के अंदर न्यू अपडेट क्या दिया गया है। उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my YouTube channel and press the bell icon button. उसके अलावा अगर आपकी कोई क्वेरीज रहती है तो मेरी Instagram आईडी आपको यहीं पे दिख जाएगी, आप वहां पे जाके मुझे मैसेज कर सकते हैं। इस बाइक में पहले आपको थ्री कलर्स ऑप्शंस मिलते थे। फर्स्ट डार्क मैट ब्लू मिलता था, सेकंड आपका मेटेलिक ब्लैक मिलता था। इन दोनों कलर्स की जो प्राइस थी one lakh thirty nine thousand rupees ex showroom रखी गई थी। और थर्ड कलर जो है आप इस वीडियो में देख ही रहे हैं, ये वाइट और रेडिश ऑरेंज कलर के अलॉय व्हील्स के साथ में आता है। इसकी जो प्राइस है वो थोड़ी सी ज़्यादा रखी गई है, one lakh forty thousand nine hundred rupees इसकी प्राइस रखी गई है। अब इसी के अंदर yamaha ने 11 न्यू कलर्स ऑप्शंस ऐड किए गए हैं, या कहूँ तो कस्टमाइजेशंस के ऑप्शंस ऐड किए गए हैं, जिसके अंदर जो फर्स्ट कलर ऐड किया गया है तो मैट ब्लू कलर के साथ में आपको रेडिश कलर के ऑरेंज अलॉय व्हील्स मिलेंगे। और ये जो कलर है ऑरेंज कलर जो है आपको टैंक के ऊपर भी जो MT का लोगो है वहाँ पे भी देखने को मिलेगा। और जो फिफ्थ कलर है वो मैट ब्लू के साथ में आपको गोल्ड कलर के अलॉय व्हील्स मिलते हैं। और सिक्स्थ जो कलर ऑप्शन आता है मैट ब्लू के साथ में ही रेसिंग ब्लू कलर के डार्क कलर के अलॉय व्हील्स मिलते हैं। सेवंथ जो कलर ऑप्शन दिया गया है मैट ब्लू के साथ में आपको नियॉन कलर के जो है अलॉय व्हील्स मिलेंगे और नियॉन कलर का ही जो है MT का लोगो मिलेगा। तो ये तो थे मैट ब्लू कलर के साथ में आपको चार अदर कलर ऑप्शंस। अब बात करते हैं मेटेलिक ब्लैक कलर की। इसके अंदर जो फर्स्ट ऑप्शन आपको मिलेगा ब्लैक कलर के साथ में रेडिश ऑरेंज कलर के अलॉय व्हील्स दिए गए हैं। नाइन्थ कलर जो है उसके अंदर मैट ब्लैक के साथ में आपको गोल्डन कलर के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और टेंथ नंबर पे मेटेलिक ब्लैक कलर के साथ में डार्क कलर के रेसिंग ब्लू कलर के अलॉय व्हील्स और रेसिंग ब्लू कलर का ही एमटी का लोगो मिलेगा। और मेटेलिक ब्लैक कलर के साथ में जो इलेवंथ ऑप्शन मिलता है आपको नियॉन कलर के alloy wheels and neon colour का एमटी का लोगो टैंक पे मिलेगा। तो ये फोर ऑप्शंस जो हैं आपको ब्लैक कलर के साथ में मिलेंगे। लास्ट में जो आता है थर्ड नंबर पे आपका वाइट कलर, जिसके अंदर ऑलरेडी से ऑरेंज कलर के, रेडिश ऑरेंज कलर के अलॉय व्हील्स yamaha ने दे दिए थे। अब इसके अंदर जो है ट्वेल्थ नंबर पे वाइट कलर के साथ में गोल्डन कलर के अलॉय व्हील्स ऐड किए गए हैं। थर्टींथ नंबर पे जो है वाइट कलर के साथ में ब्लूइश कलर के जो है रेसिंग ब्लू कलर के जो हैं अलॉय व्हील्स ऐड किए गए हैं। और फोर्टीन्थ नंबर पे जो है इस बाइक में नियॉन कलर के साथ में आपको अलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे और टैंक पे नियॉन कलर का ही एमटी का लोगो मिलेगा। तो जो चेंजेस किए गए हैं yamaha ने अलॉय व्हील्स और एमटी का जो लोगो है टैंक पे, वहीं पे आपको कस्टमाइजेशंस के ऑप्शंस मिलते हैं। और सभी कलर्स की बात करूं तो ये ऑल 14 कलर्स जो हैं आपके सामने अभी स्क्रीन पे दिख रहे हैं। अब यहाँ पे जो है yamaha ने इनकी प्राइस जो है थोड़ी और इंक्रीज़ की गई है। जो न्यू प्राइजेज रखे गए हैं वो है one lakh forty three thousand nine hundred rupees in new eleven colours की जो है प्राइस रखी गई है। अब आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन से कलर के साथ में कौन सा मैचिंग करवाना चाहते हैं।
yamaha ने MT-15 में तो काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल करा दिए हैं एंड कस्टमाइजेशंस अवेलेबल करा दिए हैं। अब मैं वेट कर रहा हूँ कि yamaha कोई एडवेंचर टूरर बाइक भी अगर इंडियन मार्केट के लिए लॉन्च कर देता है तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहेगा, because adventure tourer bikes का जो मार्केट है इंडिया में काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो कर रहा है अभी।
तो कुछ ऐसा था इस बाइक के बारे में और इन 14 कलर्स के बारे में। आई होप कि ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ये बाइक जो है मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है और हंड्रेड एंड वन फिफ्टी सीसी की अगर मैं बात करता हूँ तो इससे ज़्यादा गुड लुकिंग बाइक आपको कोई दूसरी नहीं मिलेगी। और जो फीचर्स एंड जो माइलेज है वो बाइक का बहुत ही अच्छा है। अगर आप प्लान कर रहे हैं इस बाइक को लेने का या किसी और बाइक को लेने का, तो डेफिनेटली एक बार आपको ये बाइक देखनी ही चाहिए। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। जल्द ही मिलता हूँ आपसे मेरे एक और नए वीडियो में।